हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बताती हूँ कि मैं घर में कंपोस्ट कैसे बनाती हूँ। जो वेस्ट हमारा सब्जियाँ और फल के पीसेस से बन जाता है, छिलक निकलता है, उससे मैं कंपोस्ट कैसे बनाती हूँ। तो मैं आपको दिखाती हूँ। मेरा ये देखिए मैंने कंपोस्ट बनाया है। ये कोई आ, इसको दो महीने में ये बन गया है कंपोस्ट। देखिए कितना अच्छा बन गया है ये। इसको मैंने सूखी जो सब्जियों के छिलक होते हैं और फल के सब छिलक होते हैं उनको मैंने इस बड़ी सी बकेट में, जो कि पेंट की एक बकेट है मेरे पास 20-25 लीटर की, उसमें डाल के बनाया है। इसमें जो है मैंने सब्जी के छिलक वगैरह मैं डालती रही और साथ में उसके ऊपर मैं थोड़ी थोड़ी लेयर मैंने मिट्टी की भी बिछाती रही थी। और फिर उसके मिट्टी की लेयर के ऊपर फिर एक सब्जी की एक लेयर बिछाती थी छिलक की। और देखिए ये जो है मोटे मोटे छिलक हैं जो कि नहीं गले हैं, जैसे पेपर के पीसेस थे, गत्ते के पीसेस थे, और ये मैं निकाल रही हूँ इसमें से। तो इसमें जो है मैंने छिलक वगैरह डालने के बाद इसके ऊपर मैंने मिट्टी की लेयर बिछा दी थी और उसके ऊपर फिर से छिलक की लेयर, फिर हल्की सी फिर से आप वर्मी कंपोस्ट की एक लेयर डाल दीजिए थोड़ी, और फिर उसके बाद फिर से आप छिलक की एक लेयर डालिए और फिर उसके ऊपर चाहे आप कोकोपीट डाल दीजिए, न्यूज़पेपर की पीसेस काट के छोटे छोटे डाल दीजिए। और ये दो महीने लगे मेरे को ये कंपोस्ट बनाने में। देखिए कितनी अच्छी कंपोस्ट बन गई है। ये मेरी गार्डनिंग में, मेरे kitchen garden में फ्रूट्स फल जो मैंने छोटे लगाए हुए हैं, प्लांट्स लगे हुए हैं, flowering प्लांट्स हैं, सब में मैं ये डालूंगी। और ये होममेड है, एक छोटी सी हमारी एक बालकनी में हम रख सकते हैं इसको। तो देखिए ये जो है, जैसे ये मैंने फ्रूट्स के छिलक जो लिए हैं, ये अब मैंने जो है इस बार मैं सोच रही हूँ कि इसको मैंने एक दिन की धूप लगा दी है पहले, जिससे कि ये जो मॉइस्चर है इसमें से निकल जाए, ये छिलक डिहाइड्रेट हो गए। तो अब मैं ऐसे ही करूँगी कि एक दिन में धूप में इसको रख दिया करूँगी, फिर उसके बाद मैं इस bin में जो मैंने जिसमें मैं बना रही हूँ कंपोस्ट, उसमें मैं इसको डाल दूँगी। तो मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें मैंने ये ड्राई कर लिया, एक दिन की धूप इसमें लग गई है। अब इसके ऊपर मैं एक लेयर इसमें जो है अपनी कोई भी मैं अपनी गमले की मिट्टी की एक लेयर इसमें लगा दूँगी और ऐसे ही लेयर पे लेयर हम एक के ऊपर एक हम इसमें लगाते रहेंगे। और इसको हम पहले वाली जो मैंने बनाई थी उसमें लगाने बनने में बीस मेरे को दो महीने लग गए थे, लेकिन इस वाली जो मैं बनाने जा रही हूँ इसमें मैं सोच रही हूँ कि इसमें मैं जो लस्सी होती दही का जो पानी में घोल के और उसमें गुड़ डाल के मैं इसमें जब इसमें मेरे कम से कम 10-12 दिन की जो मेरे छिलक वगैरह चले जाएंगे, उसके बाद मैं उसमें जो है लस्सी और गुड़ का मिक्सचर घोल के इसमें थोड़ा सा डाल के इसको ढक दूंगी, हिला। इसको बस ये कि बीच बीच में आपको 3-4 दिन के बाद आप इसको जो छिलक ये जो आपने डाला हुआ है इसको बस आप ऊपर नीचे करते रहिए और ये अच्छी सारी काफ़ी सारी बन जाती है, ये अच्छा बन जाता है। तो इस बार देखते हैं कि इसमें थोड़ा सा दही का पानी डालने के बाद और गुड़ डालने के बाद ये कंपोस्ट जो है जल्दी बन जाएगी। होपफुली 2 महीने से कम टाइम इसमें लगेगा और अच्छा है, आपके घर में अपनी जो बचा हुआ कूड़ा उससे कंपोस्ट बन जाएगी। इस खाद में दही और गुड़ का जो मिक्सचर हम डालेंगे पानी का, उससे ये फ़ायदा होएगा कि इसमें बैक्टीरिया काफ़ी बन जाएंगे जल्दी और जो कि इसको खा, खाने को जो है इसको सड़ा देगा और डिजेनरेट कर देगा और फिर उससे जो है खाद ये जो है जल्दी बन जाएगी। तो ये बनाने का बहुत आसान तरीका है, छोटी-छोटी बालकनी में भी हम बना सकते हैं। तो आप ज़रूर बनाइए, कोशिश करिए ज़रूर बनाइए। होप आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching. Bye bye.